Hello guys, this is Ashish Mishra के मैं with my channel yours Medicos Library. So guys, इस वीडियो में हम Intracellular Receptor के बारे में पढ़ेंगे। गाइस, जिन्होंने वीडियो पहली बार देखना शुरू किया मैं उनके लिए बता दूं कि फार्माकोडायनेमिक का मतलब ये होता है कि ड्रग्स का इफेक्ट हमारे बॉडी पर क्या होता है। So let's begin guys. Intracellular receptor, intracellular receptor का मतलब ये होता है गाइस सिंपल से कि जो रिसेप्टर होती हैं वो नॉर्मली इंट्रासेलुलरली प्रेजेंट होते हैं। इंट्रासेलुलरली मतलब सेल के अंदर प्रेजेंट होते हैं। ये जो Intracellular Receptor होता है ये बाकी रिसेप्टर से बिल्कुल भी अलग होता है और ये मेनली इंट्रासेलुलर रीजन में प्रेजेंट होता है सेल के अंदर। दूसरा पॉइंट ये है कि जो लिगेंड मॉलिक्यूल होता है या सिग्नल मॉलिक्यूल होता है या ड्रग्स होते हैं उनको सेल मेम्ब्रेन क्रॉस करके रिसेप्टर पर आना होता है ताकि वो रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स बना सके, ड्रग्स रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स बना सके और अपना रिस्पॉन्स शो कर सके। तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि जो लिगेंड क्रॉस हो रहे हैं वो तभी क्रॉस हो पाएंगे जब वो लिपिड सॉल्युबल होंगे। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो लिगेंड होते हैं उनको क्रॉस करने के लिए वो लिपिड सॉल्युबल होना ज़रूरी है। चौथा इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो लिगेंड है जब वो सेल के अंदर आएंगे वो रिसेप्टर के साथ बाइंड होके लिगेंड रिसेप्टर या ड्रग रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स बनाएंगे और लेटर ऑन वो जो रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स है लिगेंड रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स वो न्यूक्लियस के अंदर जाएंगे और वहाँ जाके वो अपना एक्शन शो करेंगे। मेनली जो लिगेंड रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स बना हुआ है ये मेनली दो तरीके का रिएक्शन शो करेंगे क्योंकि ये एक तरीके का इनहेरिटेड जेनेटिकली एक्सप्रेस्ड रिएक्शन है, तो ये मेनली ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन फॉर्म में होगा। ट्रांसक्रिप्शन में क्या होता है, डीएनए टू आरएनए में कन्वर्ट होता है और ट्रांसलेशन में आरएनए प्रोटीन बनाता है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसीलिए इसको जो Intracellular Receptor है इसको जेनेटिकली एक्सप्रेस्ड रिसेप्टर भी बोलते हैं। गाइस सिंपल सा शॉर्ट में मैं इसको बताना चाहूँगा। आप डायग्राम में देख सकते हैं कि ड्रग्स हैं, वो ड्रग्स सेल मेम्ब्रेन को क्रॉस करके आता है। क्रॉस करने के लिए वो ड्रग्स लिपिड सॉल्युबल होना चाहिए तभी वो मेम्ब्रेन को क्रॉस हो पाएगा, कर पाएगा। उसके बाद ड्रग्स जो सेल मेम्ब्रेन के अंदर जो साइटोप्लाज्म रीजन है, साइटोसोल रीजन है, वहाँ जाके वो रिसेप्टर के साथ बाइंड होगा और वो कॉम्प्लेक्स बनाएगा। लेटर ऑन ये कॉम्प्लेक्स न्यूक्लियस में जाएंगे और वहाँ जाके लेटर ऑन वो अपने प्रोसेस जो अपना रिस्पॉन्स है वो शो करेंगे। वो रिस्पॉन्स ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन के फॉर्म में होंगे। ट्रांसक्रिप्शन में डीएनए टू आरएनए बनेगा और ट्रांसलेशन में वही आरएनए जो एमआरएनए है वो प्रोटीन बनाएगा और लेटर ऑन वो बायोलॉजिकल इफेक्ट शो करेगा। तो आप देख सकते हैं डायग्राम में कैसे कैसे इसके बारे में बताया गया है और उसको समझ सकते हैं। So thank you so much guys for your attention. If you get any benefit from this, so please hit the like button and subscribe my channel. Thank you so much guys.